दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी cash rich T twenty league की सबसे चहेती टीम mumbai indians से सब पीछा छुड़ा रहे हैं। जब से ब्लू आर्मी ने अपने फेवरेट हिटमैन rohit sharma को कप्तानी से गेट आउट कर दिया और हार्दिक को उनकी जगह पर कैप्टनसी सौंप दी, उसके बाद से फैंस इस फ्रेंचाइजी से इतना खफा हुए थे कि उन्होंने टीम का बायकॉट करना भी शुरू कर दिया था। एक झटके में लाखों फॉलोअर्स को खोने वाली mumbai indians के हेड कोच Mark Boucher ने आखिर लंबे समय के बाद अपनी चुप्पी तोड़ी और rohit sharma की जगह पर हार्दिक पांड्या को उनकी टीम में कमान सौंपने की वजह बताई। दोस्तों, आखिर क्यों पांच बार के चैंपियन कप्तान rohit sharma को हटाने की जरूरत आन पड़ी? आखिर क्यों हार्दिक को गुजरात टाइटंस से ट्रेड कर कमान सौंपनी पड़ी? इन तमाम सवालों का जवाब कोच Mark Boucher ने दिए हैं। एक इंटरव्यू में बाउचर ने साफ कह दिया कि हार्दिक को कैप्टनसी देना एक क्रिकेटिंग फैसला है। उन्होंने कहा है कि मुझे लगता है कि यह पूरी तरह से क्रिकेट को लेकर फैसला था। हमने हार्दिक को एक खिलाड़ी के रूप में वापस लाने के लिए विंडो पीरियड देखा। मेरे लिए यह एक बदलाव का चरण है। मुझे लगता है कि वह सिर्फ एक क्रिकेट से जुड़ा निर्णय है जो लिया गया था। मुझे लगता है कि यह एक व्यक्ति और एक खिलाड़ी के रूप में रोहित का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन लाएगा। Mark Boucher ने साफ किया है कि कैप्टनसी छोड़ने के बाद rohit sharma के लिए खुलकर अपना गेम खेलने का मौका रहेगा। दोस्तों, आप क्या सोचते हैं? क्या आप बाउचर के विचारों से सहमत हैं? क्या mumbai indians से rohit sharma को कैप्टनसी से हटाकर सही किया? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। वैसे तमाम जानकारी के लिए आप बने रहिए और देखते रहिए हमारे साथ Sports Matchup.